बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम देखेंगे जी stages of cognitive development, cognitive psychology, इसका लेक्चर नंबर टू है आज हमारा। इसमें जीन पियाजे की स्टेजेस देखेंगे। लेक्चर वन में हमने उसकी बायोग्राफी वगैरह देख ली थी, तो स्टार्ट करते हैं। Stages of cognitive development में सबसे पहली स्टेज हमारे पास sensorimotor stage. इसका नाम है sensorimotor stage बेसिकली, और इसका जो ड्यूरेशन होता है जीरो से लेकर टू इयर्स तक होता है, ठीक है, और इसको Infancy स्टेज भी बोला जाता है। जो Cognitive Development की थियरी जीन पियाजे ने दी थी, उसने फोर स्टेजेस में दी थी। वो स्टेजेस हम पढ़ने जा रहे हैं। उसकी जो सबसे पहली स्टेज है वो है sensorimotor stage. इसका कहना था, जीन पियाजे का मानना था कि बच्चे की जो Cognitive Development हो रही होती है ना, ग्रोथ हो रही होती है, वो बेसिकली डिफरेंट स्टेजेस में हो रही होती है। तो वो स्टेजेस उसने रिकग्नाइज की थी और फिर उसके बाद उसने डेवलप करने के बाद दी थी। तो देखते हैं वो स्टेजेस। सबसे पहले stage sensorimotor stage. The sensorimotor stage spans birth to two years, a period during which the infant progresses from simple reflex actions to symbolic processing. इस स्टेज की अगर डेफिनेशन बा, की बात की जाए तो बच्चा जो होता है रिफ्लेक्स एक्शन से होता हुआ symbolic processing तक आता है, यानी कि ये काम कर रहा होता है। इसके इसके अंदर एक तो रिफ्लेक्स एक्शन होते हैं और उसके बाद symbolic processing हो रही होती है। कैसे, इसको देखते हैं, समझते हैं आगे जाके। In the 24 month of the this stage, infants thinking progresses remarkably along three important uh, fronts. तीन स्टेजेस, uh, तीन फर्दर स्टेप्स होते हैं इस स्टेज के अंदर। वो स्टेप्स कौन कौन से हैं देखते हैं। उससे पहले ये देख लेते हैं। Child's thinking involve seeing, hearing, touching, moving, tasting etcetera. यानी कि यहाँ पर उसकी जो सेंसेस हैं वो आ, काम कर रही होती हैं बच्चे की इस स्टेज के अंदर ज्यादा। यानी कि senses teach the child, बच्चे को जो सेंसेस हैं वो टीच कर रही होती हैं। जो ये टी, तीन स्टेप्स की बात की है, उनमें से पहला स्टेप क्या है इस स्टेज के अंदर? Adapting to and exploring the environment. एक तो ये है कि वो एनवायरनमेंट के अंदर अडेप्ट करता है, दूसरा एनवायरनमेंट को एक्सप्लोर करता है, ठीक है। Newborns respond reflexively to many stimuli, but between one and four months reflexes are first modified by experience. अच्छा, जो इस स्टेज का स्टार्ट होता है ना, उसमें बच्चे के अंदर रिफ्लेक्सेस होते हैं। रिफ्लेक्सेस का मतलब है कि जो ऑटोमेटिक उसके बिहेवियर हो रहे होते हैं उसको बोलते हैं रिफ्लेक्स, ठीक है। Action that are performed without conscious thought, automatic हो रहे होते हैं, कॉन्शियस थॉट के बगैर हो रहे होते हैं। As a response to a stimulus, किसी भी रिस्पॉन्स के स्टिमुलस के जवाब में, सॉरी uh, किसी भी स्टिमुलस के रिस्पॉन्स में। For example sucking, looking, listening, grasping. जब उसके मुंह में कुछ दिया जाता है तो फौरन उसको वो चूसना शुरू कर देता है। छोटा बच्चा जब, मतलब के जो जीरो से लेके दो साल का बच्चा होता है, उसके मुंह में कुछ भी रखेंगे, खास तौर पर जब वो एक साल से कम होता है।
तो वो उसको चूसना शुरू कर देगा। जैसे आप अक्सर घर में शायद आप भी करती हो, या आपने देखा हो कि बच्चे के मुंह में उंगली या कोई भी चीज रखी जाए तो वो फौरन उसको चूसना शुरू कर देता है। इसी तरह से जब उसके हाथ में कोई चीज दी जाती है तो वो फौरन उसको पकड़ लेता है। ये उसके रिफ्लेक्स एक्शंस होते हैं। इसी तरह लुकिंग, इसी तरह लिसनिंग, यानी कि वो जब उसको कोई आवाज आती है तो उसको सुनना शुरू कर देता है ऑटोमेटिकली। ये नहीं कि वो उसको प्रिपेयर होना पड़ता है, अगर उसको कोई चीज नजर आती है तो उसको देखना शुरू कर देता है। ये उसके ऑटोमेटिक एक्शंस हो रहे होते हैं, रिएक्शंस हो रहे होते हैं। ठीक है, एक से चार महीने की जो है एज होती है ज्यादातर, उसके अंदर ये सारे जो हो रहे होते हैं रिएक्शंस या रिस्पॉन्सेज। अच्छा, बिटवीन फोर एंड एट मंथ्स, अब चार से आठ मंथ के दरमियान क्या हो रहा था, the infant shows greater interest in the world. अब वो दुनिया को एक्सप्लोर करता है, इन्वायरमेंट को एक्सप्लोर करता है। Paying for more attention to objects, मतलब कि चीजों पर वो अटेंशन देता है। For example the infant shown in the top photo accidentally shook a new rattle, hearing the interesting noise the. अब यहाँ पर देखें, अब वो इसको क्या कहते हैं, ये जो खिलौना जो जो, जो आवाज क्रिएट करता है, इसको पंजाबी में तो वो क्या कहते हैं, छनकना कहते हैं, urdu में मुझे भी नहीं पता क्या कहते हैं। अब जब इसमें से आवाज निकलती है ना, अब वो उसने पकड़ा हुआ है, जब इस पर आवाज निकलती है तो वो फौरन उस, उसकी तरफ मुतवज्जो होता है। ठीक है, ये कहाँ से आवाज आ रही है। The infant grasp the rattle again, वो उसको दोबारा से पकड़ेगा, ट्राई टू शेक इट, दोबारा उसको हिलाने की कोशिश करता है, एंड एक्सप्रेस्ड ग्रेट प्लेजर।
रैटल कहते हैं जो बच्चे ने पकड़ा हुआ है।
रैटल तो कहते हैं, urdu में क्या कहते हैं?
सर urdu में छनकना ही कहते हैं।
अच्छा, मैं समझ रहा था पंजाबी में कहते हैं, सही है। तो रैटल को वो जब पकड़ उसके एक्सीडेंटली उसके हाथ में आता है ना, तो वो आवाज निकलती है। जब आवाज निकलती है तो वो उसको क्यूरियोसिटी होती है, फिर उसको पकड़ के तो आवाज निकालता है, फिर उसमें प्लेजर या हैप्पीनेस फील करता है। ठीक है, मतलब कि जो साउंड निकल रहा होता है उससे प्लेजर फील करता है। This sequence was repeated several times, और ये चीज अगेन हो रही होती है, बार बार हो रही होती है, वो रिपीट कर रहा होता है। ठीक है, ये चार से आठ माह का बच्चा कर रहा होता है। जो रिफ्लेक्स एक्शन हो रहे होते हैं वो एक से चार महीने के बच्चे के एज में हो रहे होते हैं। अच्छा, उसके बाद अगला स्टेप क्या होता है, at about goal directed behaviour, at about eight months of age, आठ साल आठ मंथ की एज में infants reach a watershed, the onset of deliberate intentional behaviour. यहाँ पर वो इंटेंशनल बिहेवियर यानी कि गोल डायरेक्टेड बिहेवियर परफॉर्म कर रहा होता है। यानी कि जैसे आपने घरों में देखा होगा, बच्चे के सामने कोई चीज पड़ी होगी ना, वो दूर से पड़ी देख लेगा तो फौरन उसकी तरफ जाएगा। जैसे ये पिक्चर के अंदर भी आप देख रहे हैं कि इस एज के अंदर, आठ माह की एज के अंदर बच्चा गोल डायरेक्टेड बिहेवियर कर रहा होता है। कोई चीज उसने देख ली तो उस तरफ चला जाता है, उसको एक्सप्लोर करने की कोशिश करता है, पकड़ने की कोशिश करता है। Piaget believed that a baby, as babies begin to grow, they learn about their environment through their senses. जैसे हमने बात कर ली कि यहाँ पर senses एक्टिव होती हैं बच्चे की। They begin to engage in intentional यानी कि गोल डायरेक्टेड बिहेवियर में वो यहाँ पर इन्वॉल्व हो जाता है।
यानी कि वो एक टारगेट बनाता है, फिर उस टारगेट की तरफ चल पड़ता है। वो चीजों को छूना हो सकता है, वो पकड़ना हो सकता है, वो खोलना हो सकता है, वो फाड़ना हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। In other words they begin to think about what they want to accomplish. अब वो यहाँ सोचना शुरू कर देते हैं कि उनको क्या करना है, क्या अकम्प्लिश करना है या क्या अचीव करना है। मिसाल के तौर पर कोई खिलौना सामने पड़ा है, सोच लिया कि उसको उठाना है तो वो उस तरफ चल पड़ते हैं। हाउ टू अकम्प्लिश इट, किस उसको किस तरह से उठाना है, and then they do it, और फिर वो करते हैं। पहले वो सोचते हैं, ठीक है, फिर वो तरीका वज़ा करते हैं कि कैसे, यानी कि प्लानिंग करते हैं, फिर वो करने लग जाते हैं। गोल डायरेक्टेड बिहेवियर। अच्छा, बिगिनिंग एट अबाउट 12 मंथ्स, 12 महीने के स्टार्ट में infants become active experimenters and infants may deliberately shake a number of different objects trying to discover which procedure sound. अब यहाँ पर वो क्या एक्सपेरिमेंटर बन जाता है, साइंटिस्ट बन जाता है। वो डिफरेंट चीजों को एक्सप्लोर कर रहा होता है, खोल के देख रहा होता है, तोड़ के देख रहा होता है, खोल के देखने की कोशिश कर रहा होता है। अगर उसके पास बुक पड़ी है तो बुक को वो खोल के देखने की कोशिश कर रहा है, यानी कि चीजों को एक्सप्लोर करने की कोशिश करता है बारह महीने का बच्चा। अब उसके बाद सेकंड जो इसका स्टेप होता है पहली स्टेज का, अंडरस्टैंडिंग ऑब्जेक्ट्स, चीजों को समझना। उसके अंदर सबसे पहले जो चीज आती है object permanence. Object permanence, understanding that objects have a separate permanent existence. अब ये वाली जो स्टेज होती है ना ऑब्जेक्ट परमानेंस, यहाँ पर उसके पास ये स्टेज नहीं आई होती, यानी कि इस इसके जो पैदाइश से लेके आठ महीने तक उसमें ऑब्जेक्ट परमानेंस नहीं आती। अब ऑब्जेक्ट परमानेंस क्या होता है पिक्चर से आपको समझ आएगी। अगर आपने बच्चे के सामने कोई चीज रखी है ना, फर्ज या जैसे यहाँ पर ये पड़ा हुआ है, डॉल सी पड़ी हुई है, अब इसके सामने बच्चे के रखी है आपने, वो उसके साथ खेलना शुरू कर देगा, लेकिन थोड़ी सी देर के बाद आप उसके सामने स्लाइड रख देंगे ना उन दोनों के दरमियान में, तो उसको नहीं पता चलेगा कि वो कहाँ चला गया है, यानी कि वो उसकी माइंड से निकल जाएगा। वो समझेगा कि वो इस दुनिया में चीज एग्जिस्ट ही नहीं करती, वो किसी और तरफ लग जाएगा, किसी और चीज में वो इन्वॉल्व हो जाएगा, ठीक है। यानी कि out of sight out of mind, अगर उसके सामने से वो चीज हट गई है तो वो समझ लेगा कि मतलब वो है ही नहीं, उसके माइंड से भी निकल जाएगी, ठीक है। तो ये आठ महीने से पहले पहले नहीं होती, ये तकरीबन एक साल का जब बच्चा होने लगता है, आठ नौ महीने का, दस महीने का या एक साल तक ये डेवलप होना शुरू हो जाती है ऑब्जेक्ट परमानेंस। फिर अगर आप उसके सामने स्लाइड रख भी देंगे तो वो स्लाइड को परे कर देगा, साइड पे कर देगा और दोबारा से उस डॉल को उठा लेगा, ठीक है। उसको पता चल जाता है कि इस स्लाइड के पीछे है। अगर आप कोई चीज के किसी चीज के ऊपर कपड़ा डाल देंगे तो वो कपड़ा हटा के उसको निकाल लेगा, लेकिन अगर आठ माह से पहले आप बच्चे के सामने किसी चीज के ऊपर कपड़ा डाल लेंगे या इस तरह छुपाएंगे तो उसको पता नहीं चलेगा, वो उसके माइंड से निकल जाएगी वो चीज।
ठीक है। This is the beginning of the important ability to construct a mental representation. ये एक इंपॉर्टेंट बिगिनिंग होती है, स्टार्ट होता है उसका मेंटल रिप्रेजेंटेशन का। उसके बाद थर्ड स्टेप होता है पहली स्टेज के अंदर यूजिंग symbols. यहाँ पर वो डिफरेंट symbols यूज करना शुरू कर देता है। By 18 months most infants have begun to talk and gesture. यहाँ पर वो बात करना स्टार्ट करते हैं और डिफरेंट gestures शो करना शुरू कर देते हैं। Evidence of the emerging capacity to use symbols, यानी कि ये आपको एविडेंस है कि यहाँ पर वो symbols को यूज करना या समझना स्टार्ट कर गया है। Words and gestures are symbols that stand for something else. अब यहाँ पर वो words और symbols को समझना शुरू कर देता है। When the baby in the photo wave, this is just as effective and symbolic as saying good bye. अब वो पिक्चर के अंदर देखें, इस मतलब कि 18 मंथ्स का जो बच्चा होगा वो आपको गुड बाय भी कर रहा होता है हाथ हिला के, यानी कि वो सिंबल यूज कर रहा है, साइन यूज कर रहा है, ठीक है, उसको पता है कि ये किसका साइन है। Children also begin to engage in pretend play, another use of symbol. अब यहाँ पर वो प्ले करना भी शुरू कर देता है, ठीक है, यानी कि ये एक और सिंबल है, यानी कि खेलना शुरू कर देता है, खेलने का symbol. A 20 months old may move her hand back and forth in front of her mouth, pretending a brush her teeth. 20 महीने का बच्चा आपको ब्रश करके भी दिखा सकता है अपने हाथ से, ठीक है, यानी कि जैसे हम ब्रश करते हैं वो भी वैसे कॉपी करने की कोशिश करता है। Once infants can use symbols, they begin to anticipate the consequences of actions mentally instead of having to perform. अब वो कहता है कि infants जब सिंबल यूज कर लेते हैं ना, तो वो फिर उसके consequences को भी uh, समझना शुरू कर देते हैं। Imagine that an infant that and a parent construct a tower of blocks next to an open door, leaving a room 12 to 18 old might close the door. अब वो कहता है कि फर्ज कर लेते हैं कि एक दरवाजा खुला हुआ है, दरवाजे के सामने ना आ, आ, अगर बारह से अठारह महीने का बच्चा होगा, दरवाजे के सामने कोई चीज पड़ी है ना, तो वो दरवाजे को बंद करके चला जाएगा। उसको परवाह नहीं होगी कि वो चीज गिर जाएगी या वो टूट जाएगी, उसको परवाह नहीं होगी, उसको समझ ही नहीं होगी, यानी कि उसको कॉन्सिक्वेंसेस का नहीं पता होगा। लेकिन जो अठारह से चौबीस महीने का बच्चा होगा ना, उसको पता चल जाएगा कि दरवाजा अगर मैं बंद कर दूंगा तो वो चीज टूट के गिर के टूट जाएगी, ठीक है। बारह से अठारह महीने के बच्चे को नहीं पता होगा, लेकिन अठारह से चौबीस महीने के बच्चे को पता चल जाएगा, यानी कि उसको कॉन्सिक्वेंसेस पता चलना शुरू हो जाते हैं यहाँ पर अठारह से चौबीस महीने के बच्चे को कॉन्सिक्वेंसेस वो फील करना शुरू कर देता है, समझना शुरू कर देता है कि अगर मैं ये काम करूंगा इसका कॉन्सिक्वेंसेस क्या निकलेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लैंग्वेज डेवलपमेंट हो जा, होना शुरू हो जाती है। इसके साथ साथ इमिटेट बिहेवियर, बिहेवियर को वो इमिटेट करना शुरू कर देता है, कॉपी करना शुरू कर देता है। जैसे हमने ऊपर देखा कि ब्रश करना, वो यहाँ पर हमें कॉपी कर रहा होता है, डिफरेंट कामों को, डिफरेंट चीजों को कॉपी कर रहा होता है बच्चा स्टेज के अंदर।
In just two years, the infant progresses from reflexive responsive to actively exploring the world, understanding objects and using symbols. Reflexive behavior से ये इस मतलब कि ये स्टेप्स में वो कर जाता है, ऑब्जेक्ट्स को समझना शुरू कर देता है, सिंबल को यूज करना शुरू कर देता है। These achievements are remarkable and set the stage for pre operational thinking which we will examine next. ये अगली स्टेज का वो कहते हैं कि यहाँ पर बिगिनिंग हो जाती है, मतलब यहाँ पर वो पहली स्टेज को उसने अचीव कर लिया है, अब वो अगली स्टेज पर जाने के लिए तैयार होता है, उसका मतलब ये है। जी, पहली स्टेज में कोई question?
No sir.
Sensorimotor stage है, दो साल तक होती है, Infancy स्टेज भी कहते हैं। Reflexive behaviour to symbolic processing तक ये स्टेज होती है, यानी कि रिफ्लेक्सिव एक्शन होते हैं, ऑब्जेक्ट एनवायरनमेंट को, ऑब्जेक्ट्स को समझना शुरू करता है, सिंबॉलिक बिहेवियर शो करना शुरू कर देता है। तीन स्टेप होते हैं, adapting and exploring the environment, वो एनवायरनमेंट में अडेप्ट करता है। एक से चार महीने का बच्चा रिफ्लेक्स एक्शन शो कर रहा होता है, ठीक है, यानी कि कोई चीज उसको मुंह में डालेंगे वो फौरन उसको चूसना शुरू कर देगा, हाथ में देंगे पकड़ लेगा, आवाज सुनेगा सुनना शुरू कर देगा। उसके बाद चार से आठ महीने का बच्चा क्या है, आसपास इंटरेस्ट अपने इन्वायरमेंट में लेना शुरू कर देता है। अगर उसके हाथ में कोई खिलौना आ जाता है, उससे कोई आवाज निकलना शुरू हो जाती है, तो वो उसको मजीद एक्सप्लोर करने की कोशिश करता है, बार बार आवाज क्रिएट करके हैप्पीनेस प्लेजर लेता है। अच्छा, उसके बाद गोल डायरेक्टेड बिहेवियर होता है। एट मंथ का बच्चा ये गोल डायरेक्टेड बिहेवियर शो करना शुरू कर देता है, कोई गोल बनाता है फिर उसको अचीव करता है, ठीक है। उसके बाद बारह महीने का बच्चा एक्टिवली आप कह सकते हैं कि यहाँ पर साइंटिस्ट हो जाता है, यानी कि एक्सपेरिमेंट करना शुरू कर देता है, एक्सप्लोर करना शुरू कर देता है डिफरेंट चीजों को, चीजों को खोल के देखना, तोड़ के देखना, फाड़ के देखना। इसके साथ साथ सेकंड स्टेप है अंडरस्टैंडिंग ऑब्जेक्ट, चीजों को समझना, ऑब्जेक्ट परमानेंस। आठ महीने से पहले तक बच्चा ये नहीं समझ सकता, अगर उसके सामने से कोई चीज हटा ली जाए या छुपा दी जाए तो ये नहीं समझ सकता कि वो चीज मौजूद है या नहीं है, ठीक है। अगर उसके सामने से हटा ली आपने तो वो समझेगा कि है ही नहीं, यानी कि उसको माइंड में ये बात आ जाती है कि वो मौजूद ही नहीं है, वो किसी और तरफ अपनी अटेंशन देने लग जाता है। लेकिन आठ माह के बाद वो ऑब्जेक्ट परमानेंस डेवलप होना शुरू हो जाती है। उसमें symbols को यूज करना, वो डिफरेंट साइंस और symbols को समझना शुरू कर देता है, ठीक है, जैसे कि गुड बाय करना। इसके साथ साथ जो है अठारह से बारह से अठारह साल का बच्चा कॉन्सिक्वेंसेस को नहीं समझ पाता, लेकिन अठारह से चौबीस माह का बच्चा जो होता है वो कॉन्सिक्वेंसेस को समझना शुरू कर देता है। मिसाल के तौर पर अगर दरवाजे के सामने आपने कोई चीज रखी है तो बारह से अठारह माह का बच्चा दरवाजे को बंद कर देगा, वो इस चीज की परवाह नहीं करेगा या उसको ये समझ ही नहीं होगी कि वो चीज वो टूट जाएगी या गिर जाएगी। जबकि ये एक सिंपल सी एग्जांपल दी, आप कोई भी एग्जांपल ले सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपने गिलास के अंदर पानी रखा है तो वो बारह से अठारह माह का बच्चा उस जाके गिलास को उठा लेगा, ठीक है, या गिरा देगा, उठा लेगा या गिरा देगा, वो इस चीज को फील नहीं करता कि पानी उसके ऊपर गिर जाएगा, ठीक है। तो 18 से 24 माह का बच्चा जो होता है वो इस चीज को फील कर लेता है कि इसका कॉन्सिक्वेंसेस क्या निकलेगा। लैंग्वेज डेवलपमेंट यहाँ पर होना शुरू हो जाती है, इमिटेट बिहेवियर होता है स्टेज के अंदर, बच्चा कॉपी करना शुरू कर देता है। अब बढ़ते हैं प्री ऑपरेशनल स्टेज जो कि सेकंड स्टेज है, 2 से 7 साल इसकी ड्यूरेशन होती है। इसको टोडलर या अर्ली चाइल्डहुड स्टेज भी बोला जाता है। During this stage children begin to engage in symbolic play and learn to manipulate symbols. ऊपर तो हमने फर्स्ट स्टेज में तो देखा था कि वो symbols को थोड़ा सा समझना और यूज करना शुरू कर देता है। यहाँ पर symbols को यूज करते हुए खेलना और उनको मैनिपुलेट करना भी शुरू कर देता है। इसका क्या मतलब है आगे जाके बताता हूँ। The stage before a child master logical mental operations, यहाँ पर ये वो स्टेज है जिससे आ, आ, मतलब कि इस स्टेज, ये वो स्टेज है कि इस स्टेज पर बच्चा logical mental operations नहीं कर सकता, ये उससे पहले की स्टेज होती है, logical mental operation से पहले की स्टेज होती है। Through throughout this period preschool children gradually become proficient at using common symbols such as words, gestures, graphs, maps and models. यहाँ पर वो symbols को यूज करना शुरू कर देते हैं, uh, uh, मतलब कि प्रोफिशिएंटली या uh, कह सकते हैं कि uh, क्या उसको बोलते हैं, symbols को यूज करना शुरू कर देता है और उसको प्रोडक्टिवली यूज करता है। हाँ, productively. Although preschool children's ability to use symbols represents a huge advance over sensorimotor thinking, their thinking remains quite limited compared to that of preschool age children. वो कहता है कि वो ठीक है, वो यूज तो करना शुरू कर देता है, कुछ एबिलिटी उसमें होती है, लेकिन वो एबिलिटी भी लिमिटेड होती है, उसकी थिंकिंग एबिलिटी भी लिमिटेड होती है। अच्छा, अब वो जो symbols को यूज करना है उनमें से एक एग्जांपल यहाँ पर आपको मिलेगी, semiotic function. The ability to use symbol, language, pictures, signs or gestures to represent actions or object objects mentally. Symbols को यूज करना डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स को या बिहेवियर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए, मिसाल के तौर पर he thinks broom is a horse and pretend that he is riding the horse by his action. अब उसने देखा था टीवी के अंदर या ओरिजिनली या रियलिटी में देखा था कि एक शख्स घोड़े के ऊपर राइडिंग कर रहा है, घोड़े के ऊपर जा रहा है। अब वो क्या करेगा, झाड़ू उठाएगा, झाड़ू के ऊपर बैठ के वो समझेगा कि वो भी घोड़े के ऊपर सवार है। ठीक है, इस तरह से वो सिंबॉलिकली बिहेवियर शो कर रहा होता है। ठीक है, मेंटली तौर पर वो यही समझ रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है कि मैं घोड़े पर बैठा हुआ हूं। अच्छा, उसके बाद एक और चीज होती है इस जगह पर जिसको बोलते हैं egocentrism. Egocentrism refers to uh, young children's difficulty in seeing the world from another's viewpoint. Egocentrism का मतलब होता है कि बच्चा सिर्फ अकॉर्डिंग पूरी दुनिया को देख रहा है, अपने अकॉर्डिंग देख समझता है कि दूसरे मेरी तरह ही देखते हैं, वो दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू को यहाँ पर नहीं समझ पाता। ईगो से ही आपको थोड़ा सा सेंटर से मतलब कि मरकज और ईगो का मतलब है खुद को ही समझना कि मैं ही सही हूं या मैं जिस तरह से मैं समझता हूं वैसे सारे समझते हैं। इसका मतलब होता है inability to understand another person's view or opinion may be different than their own.
अब वो ये नहीं समझ पाता कि उस, दूसरों का ओपिनियन उससे मुख्तलिफ हो सकता है, उसमें ये एबिलिटी नहीं होती। Assuming that others experience the world the way you do, आप ये समझ रहे होते हो कि दूसरे भी उसी तरह से एक्सपीरियंस करते जैसे आप करते हो। It does not mean selfish, इसका मतलब सेल्फिश होना नहीं होता, इसका ये मतलब नहीं होता कि वो सेल्फिश होता, उसके पास ये एबिलिटी नहीं होती कि वो समझ सके। इसके एग्जांपल से समझाता हूं मैं, पहले थोड़ी सी इसकी एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। When youngsters uh, stubbornly cling uh, to their own way, they are not simply being contrary. Instead, pre-operational children do not comprehend. अब वो वही वाली बात कर रहा है जो मैंने ऊपर बात की है कि वो सेल्फिश नहीं होता, उसको पता ही नहीं होता। वो कहता है कि वो मुखालफत कर रहा है, इसका ये मतलब नहीं है कि वो जानबूझ के मतलब वो जिद कर रहा है, बल्कि इसका मतलब ये है कि उसको पता ही नहीं है, वो डिफरेंशिएट ही नहीं कर पा रहा चीजों को, वो अंडरस्टैंड ही नहीं कर पा रहा कि मेरे से डिफरेंट भी हो सकता है। एग्जाम्पल देते हैं, suppose for example you ask the preschooler, अब ये नीचे फिगर है हमारे पास, in figure to select the image. अब ये हमारे पास एक फिगर है, ये वाली, ये जो राइट साइड पे है। अब यहाँ पर उसने जो है एक शख्स ने बच्चे के सामने एक प्लेट रखी है, उसके अंदर एक खास सीक्वेंस के अंदर चीजें पड़ी हुई हैं, ठीक है, खास सीक्वेंस में चीजें पड़ी हैं और तीन पिक्चर्स उसने दिखाई हैं। एक साइड पे बच्चा बैठा है, एक साइड पे वो बैठा हुआ है, ठीक है, यानी कि दोनों के एंगल्स डिफरेंट है उस प्लेट को देखने के। एंगल्स का आपने देखना है या डायरेक्शन को देखना है कि दोनों की डिफरेंट है। तो अच्छा, अब देखते हैं ये आ, मतलब कि इसका एक्सपेरिमेंट का क्या आ, नतीजा निकलता है। To select the image that shows how the objects on the table look to you. वो कहता है कि आपने पिक्चर में से वो पिक्चर सेलेक्ट करनी है कि जिस जैसे आपको ये प्लेट नजर आ रही है। Most will select the drawing on the far left. बच्चा ज्यादातर ये जो लेफ्ट साइड पे है ये सिलेक्ट करता है, ये जो लेफ्ट साइड पे है पिक्चर के अंदर ये सिलेक्ट करता है। अच्छा, select the drawing far left which shows how the objects look like to the child. ये शो करता है कि बच्चे को कैसे नजर आता है, rather than the drawing on the far right, बजाय इसके कि वो राइट साइड वाली सिलेक्ट करे, ठीक है, ये जो राइट साइड वाली ये नहीं सिलेक्ट करता, वो लेफ्ट साइड वाली सिलेक्ट करता है। इसकी वजह क्या होती है? Pre-operational youngsters evidently suppose that the mountains are seen the same way by all. Uh, they presume that there is the only view rather than one of many con, uh, conceivable views. बच्चा ये समझ रहा होता है कि चीजों का सिर्फ एक ही व्यू है, यानी कि एक ही एंगल से चीजें पूरी दुनिया को नजर आ रही होती हैं, वो एंगल वही होता है जिस एंगल से वो खुद देख रहा होता है। इसकी एग्जांपल नीचे दिखाता हूं। ये प्याजे बैठा है, ये बच्चा बैठा है, उसने तीन पहाड़ियां बना दी, ती, तीन माउंटेन्स बना दिए। उसने अपनी साइड पर रखा माउंटेन बड़ा, जो बच्चे की साइड पर माउंटेन उसने छोटा बनाया। अब बच्चा क्या समझता है बच्चा ये समझता है कि ये जो मुझे नजर आ रहा है ना, ये छोटे वाला माउंटेन पहले है, फिर उससे बड़ा है, फिर उससे बड़ा है। वो समझता है कि पूरी दुनिया इसी तरह से देख रही है इन तीनों माउंटेन्स को। वो ये नहीं समझ रहा कि अगर कोई राइट साइड से देखेगा, इस साइड से देखेगा तो वो डिफरेंट नजर आएगा, इस साइड से देखेगा तो वो डिफरेंट नजर आएगा, अगर पियाजे की साइड से देखेगा तो वो डिफरेंट नजर आएगा। बच्चे को ये अंडरस्टैंडिंग नहीं होती, ठीक है। अब इस पिक्चर से आपको समझ आना आ जाना चाहिए कि वो ये समझ रहा होता है कि जिस एंगल से या जिस डायरेक्शन से चीजें जैसी मुझे नजर आ रही हैं पूरी दुनिया को वैसे ही नजर आती हैं। वो दूसरे का पॉइंट ऑफ व्यू को नहीं समझ पाता कि वो डिफरेंट हो सकता है, ठीक है। इस एग्जाम्पल से समझ आ गई आपको ईगोसेंट्रिज्म की?
Yes sir.
ओके, अब एक और एग्जांपल है, एक और मैंने जो पहले इसका लेक्चर दिया था उसमें मैंने ये वाली एग्जांपल दी थी। इस ये पर्सपेक्टिव भी हो सकता है, लेकिन जो ज्यादा पर्सपेक्टिव ज्यादा अपीलिंग है वो ये वाला है जो मैंने पियाजे वाली एग्जांपल दी है और ये वाली टेबल वाली एग्जांपल दी है। इफ अ गर्ल, जो मैंने एग्जांपल दी थी वो ये है, if a girl at this stage is afraid of dogs she may assume that all have this fear. अगर एक लड़की डॉग से डरती है तो वो समझ रही है कि पूरी दुनिया इससे डरती है, ठीक है। अगर वो समझती है कि मतलब उसको डॉग से डर लगता है तो वो ये समझ रही होती है कि पूरी दुनिया को इससे डॉग से डर लगता होता है। ये मैंने एग्जांपल दी थी, ठीक है। यानी कि वो दूसरे को पर्सपेक्टिव को नहीं समझती, वो ये नहीं समझ रही होता या समझ पा रही होती या समझ पा रहा होता बच्चा कि दूसरे का पर्सपेक्टिव मुझसे डिफरेंट हो सकता है। मेन चीज पर्सपेक्टिव है, उसको समझना है। Egocentrism sometimes lead pre operational youngsters to attribute their own thoughts and feelings to others, यानी कि वो अपनी फीलिंग्स और थॉट्स को दूसरों पर थोप देता है। ईगोसेंट्रिज्म इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था, वो समझा दिया मैंने। एनिमिज्म है इसका नेक्स्ट कॉन्सेप्ट सेकंड स्टेज का। एनिमिज्म क्या होता है बेसिकली सिंपल सा बता देता हूं। एनिमिज्म बच्चा समझ रहा होता है बेजान चीजों के अंदर जानदार चीजों वाली करेक्टरिस्टिक्स। जैसे ये बच्ची अब एक छोटी डॉल को दूध पिलाने की कोशिश कर रही है, अब वो ये समझ रही है कि इसके अंदर भी जान होती है, ये भी दूध पीती है, ये भी खाती है, ये भी पीती है, या पीता है या पीती है, जो भी है, ठीक है। तो वो जो बे होती हैं उनमें वो जानदार चीजों वाली करेक्टरिस्टिक्स बच्चा जो है समझ रहा होता है, इसको बोलते हैं animism. Pre operational children sometimes credit animate objects with life and life like properties, यानी कि वो समझ रहा होता है कि इसमें जिंदगी भी है और इसमें जिंदगी वाली प्रॉपर्टीज भी है। A phenomena known as animism, इसको एनिमिज्म बोलते हैं। A rainy day conversation that I had with Christian, अब ये वाली एक एग्जांपल इसको छोड़े। Animism is when an individual gives a lifeless object human like quality, वही वाली बात डेफिनेशन कि जब आप एक लाइफ वाली क्वालिटीज किसी को दे रहे होते हो। अब आपने एक और चीज इंटरेस्टिंग चीज इस एज के अंदर जब बच्चा आ, किसी आ, उसको ठोकर लग के गिरता है या वो आ, फर्श पर गिरता है या चारपाई में लग के गिरता है और रोने लग जाता है, तो फिर मदर क्या कर रही होती है, हम भी ऐसा कर रहे होते हैं, जो बड़ी इफेक्टिव भी होती है चीज। अब वो फर्ज करे चारपाई से बच्चा लगा है और गिर गया और रोने लग गया, तो मदर क्या करती है, आके उस चारपाई को दो थप्पड़ मार देती है। उस चारपाई को दो थप्पड़ मार दिए तो वो बच्चा चुप हो जाता है। अब वो बच्चा ये समझ रहा है कि इसको चोट, मुझे चोट लगी थी ना, मेरी मम्मा ने इसको थप्पड़ मार दिए तो इसको भी चोट लगी होगी, तो मतलब वो समझता है बैलेंस हो गया, अब ठीक है। ठीक है, आपने देखा होगा अपने आसपास, या आपने भी शायद कभी ऐसा किया हो बच्चे को चुप कराने के लिए कि ऐसे किसी को मार दिया, अगर फर्श पर गिरा तो फर्श को ऐसे ठोकर मार दी दो तीन, कभी की हुआ ऐसा, आपने एक्सपीरियंस किया कभी?
जी सर हुआ है, बल्कि मेरी तो माशाल्लाह वो
Yes sir.
तो ये
गिरती है करती है वो चुप हो जाती है।
हाँ, तो ये एनिमिज्म है। बच्चा अब ये समझ रहा होता है कि मुझे चोट लगी थी ना, चले उसको भी मार दिया मम्मा ने, तो अब ये बैलेंस हो गया है। तो ये एनिमिज्म होता है कि बच्चा बेसिकली लाइफ वाली कैरेक्टरिस्टिक्स या क्वालिटीज समझ रहा होता है लाइफलेस चीजों के अंदर। ये सेकंड स्टेज है दो से सात साल की एज में। अच्छा, सेंट्रेशन होती है। सेंट्रेशन का मतलब होता है एक ही पर्सपेक्टिव को देखना, एक ही साइड को देखना। जैसे हमने ऊपर भी देख लिया था वो कि वो अपना ही पर्सपेक्टिव देख रहा था, तो सेंट्रेशन का मतलब focus on the one aspect of the things at a time, एक ही एस्पेक्ट को देखना। Uh, children in the preoperational stage also have the psychological equivalent of tunnel vision. The often they often concentrate on one aspect of the problem but totally ignore other. जब एक एस्पेक्ट को वो देख रहा है तो वो बाकी तमाम चीजों को इग्नोर कर देता, बाकी तमाम एंगल्स एस्पेक्ट्स को इग्नोर कर देता, इक्वली रेलेवेंट एस्पेक्ट्स जो कि इक्वली रेलेवेंट होते हैं। Centration in Piaget's this uh, narrowly focused thought that characterizes pre-operational youngsters. Piaget demonstrated centration in the his experiment involving conservation. अब उसने ये वाला जो सेंट्रेशन वाला आ, अपना फिनोमेना ये प्रूव किया था कंजर्वेशन के एक्सपेरिमेंट से। कंजर्वेशन का एक्सपेरिमेंट क्या है वो हम देख लेते हैं। कंजर्वेशन क्या होता है? कंजर्वेशन ये होता है refers to the ability to understand that certain properties of an object such as its mass, volume और number remains the same even when the object's appearance changes. कि जब किसी ऑब्जेक्ट की अपीयरेंस चेंज भी हो जाए, शक्ल उसकी चेंज भी हो जाए, तो बेसिकली उसकी एक्चुअल जो क्वांटिटी क्वालिटी होती है उसमें डिफरेंस या फर्क नहीं आता। इसको बोलते हैं कंजर्वेशन। यानी कि इस चीज को समझ लेना कि उसकी अपीयरेंस चेंज होने से, शक्ल चेंज होने से आ, उसकी क्वालिटी या क्वांटिटी में फर्क नहीं आता, वॉल्यूम में फर्क नहीं होता, इसको कंजर्वेशन कहते हैं। मिसाल के तौर पर बच्ची के सामने आपने दो गिलास रखे, दो बराबर गिलास रखे, एक जैसे उनमें पानी डाला, आपने बच्ची से पूछा जी इन दोनों में किस में पानी ज्यादा, वो बोलेगी दोनों में सेम है। लेकिन एक गिलास आपने ये चौड़े वाला ले लिया यानी कि खुले वाला, और एक गिलास आपने नैरो ले लिया।
ठीक है, नैरो और लंबा गिलास ले लिया। अब उस वही सेम पानी आपने डाला, ये सेकंड पिक्चर के अंदर देखे सेंटर वाली, वही सेम पानी आपने डाला उस लंबे वाले गिलास में जो नैरो है, पतला है, उसमें डाला आपने, तो वो पानी जो बड़ा गिलास है, चौड़ा गिलास है, उसकी सतह से ऊपर हो गया। बड़े गिलास वाली जो है, यानी कि जो लंबा गिलास है, उसकी जो उसमें पानी सतह ऊंची हो गई, दूसरे में नीची हो गई। अब अगर आप बच्चे से पूछोगे किस में पानी ज्यादा है, या अब ये बोलोगे कि दोनों में से कौन सा पानी ज्यादा है, तो अब वो फौरन ये वाला बोल देगा जो जिसमें पानी की सतह ज्यादा होगी। अब हमें अगर हम एज अ मेच्योर देखें तो हमें पता है कि वो पानी की मिकदार तो सेम है, वो मिकदार ऊपर इसलिए चली गई है, पानी की सतह लेवल इसलिए ऊपर चला गया कि वो पानी जो गिलास है वो नैरो है, ठीक है, वो चौड़ा गिलास नहीं, वो नैरो इसलिए ऊपर चला गया। लेकिन ये जो दो से सात साल का बच्चा ये नहीं समझ पाता, ठीक है, ये कंजर्वेशन नहीं कर पाता, ठीक है, ये उसको बोलते हैं कंजर्वेशन।
सर डेवलपमेंटल स्टेजेस पढ़ रहे हैं तो इसमें जैसे हमने पिछली थ्योरीज में पढ़ा कि कॉन्फ्लिक्ट होते हैं बच्चों को तो रिजॉल्व ना हो तो पर्सनैलिटी क्लैशेस आ जाते हैं।
जी जी
तो इसमें कुछ ऐसे जैसे अभी हमने वो पहले बात की थी उसकी कंजर्वेशन से पहले वाला जो था जिसमें वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू ईगोसेंट्रिज्म की, तो लाइक जैसे जो बड़े भी हो जाते हैं तो उनमें ये चीज़ होती है, मतलब वो ईगोसेंट्रिक ही रहते हैं, वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू ही देखते हैं।
जी जी
तो क्या इसमें कॉन्फ्लिक्ट आता है इसकी थ्योरी के अकॉर्डिंग, या ये कोई वैसे ही पर्सनैलिटी में वो आ जाती है तो वो जो हम ईगोसेंट्रिक बंदा हो जाता है या बात वो अगर हम देखते हैं तो वो उस उस चीज में आ जाती है इसकी।
हम्म जी जी ये मैं आपकी बात समझ गया हूँ कि अगर एबनॉर्मेलिटी की तरफ लेके जाएं इसी के ये जो स्टेजेस हैं, तो क्या वो शो हो रही होती है उसकी पर्सनैलिटी में, यही बात कर रही है ना आप?
जी जी।
ये बेसिकली इसने ये डेवलपमेंटल स्टेजेस दी हैं कि हमारी Cognitive Development कैसे होती है, और इसने एबनॉर्मेलिटी को इतना ज्यादा फोकस नहीं किया कि अगर ये स्टेज पर बच्चा एबनॉर्मल हो जाए तो क्या होगा। हाँ, ये उसने बात बोली है कि ये जो स्टेजेस हैं, हो सकता है कि कोई बच्चा ये जो कंजर्वेशन है ये सात साल से पहले अचीव कर ले, ठीक है, यानी कि ये जो हम कह रहे हैं कि बच्चा जो ऊपर दो साल की एज वाली हमने देखी है ये एनिमिज्म है, हो सकता है कि ये हम कह रहे हैं कि एनिमिज्म बच्चा पांच साल में नॉर्मली मतलब कि अचीव करता है, इसको समझ लेता है कि एनिमिज्म बेसिकली बेजान चीजों में जान नहीं होती, हम नॉर्मल ये कि पांच साल की एज में समझता है, लेकिन वो ये कहता है कि हो सकता है कि कुछ बच्चे लेट समझें और हो सकता है कि कुछ बच्चे जल्दी समझ लें। ये उसने बोला है, एबनॉर्मेलिटी या नॉर्मल से हटके जो बात की है, ये वाली उसने बात की है। जो एबनॉर्मल आप कह रहे हो, ये मैंने नहीं पढ़ी कि उसने एबनॉर्मेलिटी या एबनॉर्मल बिहेवियर वाला कोई पहलू टच किया हो, ठीक है, या उसने शो की बोला हो कि ये वाला अगर इस तरह से नहीं होगा तो उसके बड़े होके भी ये वाली चीज शो हो रही होती है, उसने ये चीज को नहीं कहा, यहाँ पर जिक्र नहीं किया उसने।
मतलब इसमें सिर्फ एज टू एज जो उसने माइलस्टोन अचीव करने हैं उसके बारे में कहा है, बाकी वो जो आपने
ये जी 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 ये माइलस्टोन अचीव करने की बात कर रहा है कि ये किस तरह से कर रहा होता है। हाँ एज आगे पीछे हो सकती है, वो ठीक है, उसने भी बोला है कि ये कोई बच्चा हो सकता है जल्दी इसको अचीव कर ले या लेट अचीव कर ले।
ठीक है।
वो इसका कहना था कि ये बच्चा ना यूनिवर्सली, ये ये, ये यूनिवर्सल थ्योरी है, ये कहता था ये जो स्टेजेस है ना ये यूनिवर्सल हैं, हर बच्चा इसी तरह से डेवलप करेगा। ये बेसिकली अंडरस्टैंडिंग टू एनवायरनमेंट है ना, अंडरस्टैंडिंग टू वर्ल्ड है, तो हर बच्चा अंडरस्टैंडिंग अपनी रखता है वर्ल्ड के अकॉर्डिंग, ठीक है। हो सकता है कि एक बच्चा, जो आपने एबनॉर्मेलिटी की बात की, हो सकता है कि एक बच्चा 20 साल की एज में जाके भी इस इस वाले कॉन्सेप्ट को, कंजर्वेशन वाले कॉन्सेप्ट को ना समझ रहा हो, ठीक है। तो ये भी तो एक एबनॉर्मेलिटी हुई ना। तो वो जो आप कह रहे हो, वो जो सेंट्रेशन वाली, हो सकता है कि वो 20 साल की एज में भी बच्चा ना समझ पा रहा हो। तो वो वो तो बात ये कहता है कि हो सकता है कि एक बच्चा लेट जाके अचीव करे, हो सकता है कि एक बच्चा बहुत जल्दी अचीव कर ले। तो इस हद तक तो एबनॉर्मेलिटी समझ आती है इसकी।
ठीक है सर।
अब ये हमने पानी वाली एग्जांपल देख ली है, ग्लास वाली, कुछ और एग्जांपल्स भी अगर इस तरह से आप लाइनें बनाएंगे ना तो भी वो उसको कंफ्यूजन हो जाएगी। अगर इस तरह से मांस यानी कि मट्टी के दो मतलब कि गोले आप लें, एक को आप गोल कर दें, दूसरे को आप वैसे मतलब कि गोल ना करें, वैसे कुछ और बना दें, तो वो सम, वो कहेगा कि ये ज्यादा है जो आपने मतलब गोल वाली कम है, ये दूसरी ज्यादा है, ठीक है। तो वो मतलब कि उसका जो उसके सामने जो प्रेजेंट मोमेंट में नजर आ रहा होता है उसको फिजिकल जो एबिलिटीज हैं उसको देख रहा होता है वो। अच्छा, nevertheless pre operational children claim that tall thin glass has more, वही वाली बात है कि किस तरह से वो करता है। अब वो कहता है what happening here, Piaget pre operational children center on the level of the juice in the glass, कि वो कैसे हो रहा है, वही वाली हमने बात की कि वो पतले ग्लास को समझ लेता है कि ज्यादा पानी है और दूसरे को समझता है इसमें कम है। अब यहाँ पर रिवर्सिबल थिंकिंग की बात भी है, जो लास्ट कॉन्सेप्ट है स्टेज का, reversible thinking, thinking backward from the end to the beginning. अब यहाँ पर बच्चा जो है रिवर्सिबल थिंकिंग नहीं कर पाता, रिवर्सिबल थिंकिंग नहीं कर पाता इस स्टेज के अंदर, दो से सात साल की एज के अंदर रिवर्सिबल थिंकिंग उसकी नहीं हो रही होती। रिवर्सिबल थिंकिंग का मतलब होता है कि चीजों को वो आ, उल्टा के नहीं देख पाता। मिसाल के तौर पर अगर चार four plus seven is equal to उसने इलेवन किया है, अब इसको रिवर्स नहीं कर सकता, यानी कि इलेवन में से माइनस फोर करके सेवन नहीं बना पाएगा वो, ठीक है। इलेवन में से फोर माइनस करके वो सेवन नहीं बना पाएगा, रिवर्स नहीं कर पाता इस स्टेज के अंदर।
ठीक है, एक और चीज है, एक और कॉन्सेप्ट इसका अक्सर आपको देखने को मिलेगा, आ, मुझे तो वो इतना वैलिड नहीं लगता, ये जो मैंने अभी बताया ये ज्यादा वैलिड मुझे लगता है। एक अगर यहाँ पर बोलूं एक दो तीन चार पाँच छः सात, अब कुछ लोग कहते हैं कि वो इसको रिवर्स नहीं कर पाता इस तरह, सात छः पाँच चार तीन दो और एक, ठीक है। मुझे लगता है कि वो इसको रिवर्स कर पाएगा। ये वाला कॉन्सेप्ट उसके लिए मुश्किल हो सकता है कि ये वाली चीज उससे ना हो, ये तो मे बी वो कर ले, तो ये ज्यादा वैलिड एग्जाम्पल है, कॉन्सेप्ट है कि इसको तो वो कर लेता है, नहीं कर पाता रिवर्स। अब इस स्टेज पर क्या,
सर ठीक हो सकती है ये बात। जैसे आप हम आप ये इसकी देखिए, आपने ये नंबर्स की बात की है तो ये वर्ड अटर करने के हवाले से बात है ना, जब बच्चे लिख भी रहे होते हैं, अब जैसे जैसे हाईली उसकी कोई एबनॉर्मल कैफियत होती है तो बच्चे डिसलेक्सिया का शिकार हो जाते हैं, तो उसकी जो माइल्ड फॉर्म होती है, बच्चे बी डी और इस तरह के लफ्जों को रिवर्स नहीं करते, नहीं कर पाते हैं।
जी
बी लिखा है तो वो डी की जगह पे भी बी लिख रहे होंगे या
ऐसे ही है, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है।
तो मतलब ये बात मतलब नंबर्स की हद तक जैसे हो सकता है कि फिर वही बात आ जाती है कि शायद पर्सन टू पर्सन वेरी करती हो ये चीजें, कि कुछ लिख पाते हो और कुछ ना लिख पाते हो।
हाँ जी बिल्कुल। आप देखें ना, एक बच्चे को अगर फर्ज करें आपने, अब ये सात साल की एज कम तो नहीं होती ना, अच्छी खासी एज होती है। अगर आपने तीन साल के बच्चे में को उलट लिखना सिखा दिया, उसकी प्रैक्टिस ही इतनी करा दी है, तो वो तो रिवर्स कर लेगा। हाँ, अगर आपने एक बच्चे को नॉर्मली ग्रो करने दिया, अगर आप उसको बोलोगे आप उल, उल एबीसी को उलट करके लिख दो, रिवर्स करके लिख दो, आप जेड पहले ए की जगह जेड लिखोगे, बी की जगह आप वाई लिखोगे, ठीक है, तो वो इस तरह से नहीं कर पाएगा, उसके लिए मुश्किल हो जाएगा। और हो सकता है कि कुछ बच्चे कर भी दें, लेकिन ये वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है, और मे बी ये उसका ये किसी से भी ना हो इस स्टेज के अंदर, है ना। तो ये वेरी कर सकता है कि हम रिवर्स क्या करवा रहे हैं उससे।
Yes sir.
हाँ जी, अच्छा, इस स्टेज के अंदर centration and egocentrism are major limits to pre operational children thinking, but these are overcome in the next stage. Centration और जो ईगोसेंट्रिज्म है अगली स्टेज के अंदर ये ओवरकम कर लेता है वो, और कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज की तरफ वो चला जाता है। ये हमारे पास दो स्टेजेस थी, इसकी दो स्टेजेस इंशाल्लाह हम कल देखेंगे। कोई क्वेश्चन है तो आप लोग पूछ सकते हैं।